नमस्कार, बहुत स्वागत है आपके इस खास अनाउंसमेंट सेक्शन में, सेशन में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. मित्रों, बहुप्रतीक्षित कार्यक्रम हमारा दिव्य निष्पाप यज्ञ का आयोजन की तारीखें उद्घोषित कर दिया है, शायद आप लोग को जानकारी मिल गई होगी। आगामी 19 से 25 दिसंबर 2020 यह खास आयोजन हम करने जा रहे हैं बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस में, गंगा के पावन तट पर। कहा जाता है कि यह स्थान और यहाँ पर मृत्यु को प्राप्त करने वाले लोगों को मोक्ष मिलता है। ऐसी मान्यता है कि यह काशी विश्वनाथ भगवान शिवशंभू की नगरी है, जो प्रत्येक दोषों से, पापों से आपको मुक्ति देते हैं। इसलिए पूरे भारत से हमने इस स्थान का चयन किया है। बनारस अपने आप में ही विलक्षण और अलौकिक शक्तियों का केंद्र रहा है। तमाम दिव्य शक्तियां यहाँ पर विराजमान रहती हैं। तमाम तंत्र यहाँ से उत्पन्न होते हैं, क्योंकि शिव तंत्र के जनक हैं। शिव और शक्ति का मिलन ही तंत्र है। ऐसे एक वृहद आयोजन को हम करने जा रहे हैं। इस आयोजन का मकसद क्या है, आप लोगों के मन में प्रश्न उठता होगा। देखिए, हम अपने जीवन में तमाम ज्ञात और अज्ञात पाप कर जाते हैं। ज्ञात पाप की श्रेणी तमाम होती है, जैसे आप किसी ऐसे पोस्ट पर हैं, मान लीजिए आप पुलिस वाले हैं और किसी ने जानबूझकर आपकी जेब में कुछ पैसा दे दिया फेवर लेने के लिए कि आप उसका फेवर करेंगे, आप नहीं मांगे। हम यहाँ तक लेके चलते कि आपने कुछ मांगा नहीं, आपने कुछ कहा नहीं, लेकिन उसने आपकी जेब में डाल दिया हज़ार रुपया, पाँच सौ रुपया डाल दिया। ये मात ये पैसा लाखों करोड़ों में भी हो सकता है, वो अलग बात है, आपकी जेब में डाल दिया। यद्यपि सेम काम के लिए आपको सरकार से तनख्वाह मिलती है, लेकिन आपकी जेब में आ गया। यह ज्ञात पाप है। आपने बच्चा एबॉर्ट किया, आपने गर्भपात करवाया, आप कन्या भ्रूण हत्या की, ये ज्ञात पाप है। आपने झूठ बोलकर बहू को परेशान किया, ज्ञात पाप है। आपने झूठ बोलकर पति को चीट किया, ज्ञात पाप है। आपने पिता को चीट किया, ज्ञात पाप है। आपने पत्नी को चीट किया, ज्ञात पाप है।
तमाम ज्ञात पाप होते हैं, उसका बहुत बड़ा बड़ा क्राइटेरिया है। कहते हैं कि इस कलयुग में जब आप कोई भी पाप करते हैं तो उसका दुष्परिणाम आपको बहुत जल्दी भोगने को मिलता है। बट कई दफ़ा जो पाप कर रहा है उस पापकर्ता का जन्मांक बहुत बलवान होता है, जिससे वो भोग नहीं भोगता, बट पाप तो किया उसने। तो ऐसे में उसके किए गए पापों का दंड उसके बच्चे भोगते हैं। आपको पता नहीं चलता और अचानक से बच्चे का कुछ शारीरिक कष्ट मिल गया, बच्चा जेल चला गया, जुआ खेलने लग गया, तमाम तरह से पथभ्रष्ट हो जाता है। आप याद करिएगा कि कहीं आपसे कुछ ऐसा हुआ तो नहीं है। ऐसी स्थिति को हमने चुना, और अगर आपने ऐसा कुछ कभी किया है या आपसे कुछ ऐसा हुआ है, जाने अनजाने कोई भी पाप हुआ हो, तो आपको हम वचन देते हैं कि आपको हम एक दिन में रियलाइज करवा देंगे कि हाँ, एक बोझा उतर गया। सात दिन के 24 घंटे के हर एक पल में आपको हम निष्पापता की तरफ लेकर चलेंगे। आप एक अलौकिक दुनिया में रहेंगे, एक अलग तरह की आपको शक्ति का संचार होगा। आप एक अलौकिक दुनिया में रहेंगे। तो ये सारी स्थितियां होने जा रही हैं, बहुत वृहद रूप में होने जा रही हैं, बहुत यूनिक वे में होने जा रही हैं। आपको बस समझना है, जानना है और कदम बढ़ाना है। किसी भी तरह के ज्ञात अज्ञात पाप से मुक्ति की तरफ लेकर चलेंगे। बहुत बार आत्मग्लानि होता है, व्यक्ति डिप्रेशन में जाता है। आप कन्फेस करेंगे हमारे सामने, ग्रहों के सामने। कुछ ऐसी व्यवस्थाएं दे रहे हैं जो अब तक हमारे शोध में चलती आ रही हैं। तो बहुत सारी और भी जानकारियां हैं, तो इसके लिए बस क्या खर्चा लगेगा, मिनिमम दो लोग आ सकते हैं, मैक्सिमम चार लोग आ सकते हैं, एक परिवार के चार लोग आ सकते हैं। फिक्स खर्चा है, फिक्स क्राइटेरिया है, बस आपकी उपस्थिति ज़रूरी है। यह कार्यक्रम बिना आए नहीं संभव है, इसमें आना ही होगा तो ही आप इसमें भाग ले सकते हैं। और दोबारा ये कार्यक्रम कब होगा, कैसे होगा, परमात्मा जाने, लेकिन हाँ, एक बड़ा अवसर तो हम आपको दे ही रहे हैं। बहुत बहुत आभार आप लोगों का इस प्यार के लिए। ये प्यार हमारे साथ यूं ही साझा करते रहिएगा, बनाते रहिएगा, चलाते रहिएगा। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप अपने जीवन में उन्नति को प्राप्त करें और हमारा आपका साथ मोहब्बत यूं ही बना रहे। अधिक और विस्तृत जानकारी के लिए nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine three five four six one nine two five zero पर कॉल या व्हाट्सएप तुरंत करें। बनारस आयोजन या Divya Nishpap Ygya. बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, जय शिव शंभू।